आप सब उमेद करती हूं आप सब खेर से होंगे सौगत आपका मेरा और आपके चैनल कोकिंग वी नाजरीन में तो फ्रेंड आज हम बनाने जा रहे हैं बहुती चटपटी और स्वाधिस सी आलू लच्छा टिक्की और यहां पर हमें स्टफिंग करेंगे चना दाल की तो चलि करेंगे हाफ टीश्पून नमक और यहां पर हमने यह 500 ग्राम अभले हूए और कसे हुआ अलू लिये थे आधा चमची इसमें एड करेंगे लालमिच पॉडर थोड़ा से यहां पर हमें एड करेंगे अगर मसाला पॉडर आधा चमच आपका यहां पर यूज करेंगे चाट मसाला पॉडर थोड़ा सा धनिया पत्ता थोड़ी सी हरी मिर्च यहां पर हम यूज करेंगे दो से तीन चमच अरा रोट इससे हमारी में मसाले मिक्स हो चुके हैं इसको गटता है एक साइड अब हम टिकी की अपनी स्टफिंग तयार कर लेता है यहां पर हम बारी कटी भी अब दाल दाल अब लेता है यहां पर मैं अपने हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लिया अब हम अपने यह आलू ले और इसको ठीकी का शेप देंगे यहां पर अब मैं चना दाल की स्टफिंग कर लूँगी अब हम अपनी आलू टिक्की को लच्छा बनाने के लिए अपने ग्रेटेड आलू इस्तमाल करेंगे अब हम इनको फ्राइ ट्यार लिए तो चलिए चलते हैं फ्राइं की और अलमारा हीट हो चुका है हमने अपनी इसमें एक टिक्की डाल दी है अब हम इसको ग्रिस्पी और गौर्डन फ्राइ होने तक फ्राइ कर लेंगे तो फ्रेंड्स टिकी हमारी फ्राइओ कर तयार है देखे इसका कितना खुबसरत कलर आया है इसी तरीके से हम इतनी सारी टिके तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं तरीके से यहां पर हम ने इसमें दही एड़ कर दिया है अब हम यहां पर इसमें एड़ करेंगे इमली की खट्यमीटी चटनी यह हॉममेड है यहां पर यह दनिया चिटनी थोड़ा से एड़ करेंगे नमक पैलमिश पॉंडर क्याक मसाला थोड़े इस्तमाल करेंगे अनार के दाने अच्छा टिकी चना दॉले स्टफिंग के साथ तयार है रैसीपी पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल का सब्स्राइब करना ना भूलिए तब तक कि लिए बाए अला हाफिस अपना खयाल अपसे नहीं वीडियो के साथ तक तक के लिए